Hello everyone, I am Sonal Tanwar, your educator. Welcome back to my channel, The Hindu Ansic Classes. मैं Sonal Tanwar, आप सभी की educator, आप सभी का स्वागत करती हूँ The Hindu Ansic Classes में, जहाँ पर हम The Hindu newspaper के important articles और current affairs cover करते हैं. और आज हम लोग 14 September के कुछ important articles cover करने वारे हैं. मेरी class की सभी periods आपको मेरे telegram channel पर मिल जाएगी. आप add the rate, UPSC, पे सोना लिखकर सर्च कर ले या फिर description और comment box में आपको direct link प्रोवाइड कर दिया जाएगा. वहाँ से भी आप मेरे channel जॉइन कर सकते हैं. तो चलिए start करते हैं अपना आज का discussion बिना किसी देगी के साथ हमारे first article से. तो आज के articles को start करने से पहले मैं आपको आज के दिन की, यानि की 14 September की कुछ खासियत बताना चाहूंगी. चोड़ा सेप्टेंबर को हम हिंदी दिवस के नाम से सेलिब्रेट करते हैं. इसको आप national हिंदी दिवस या फिर हिंदी डे के नाम से भी बुला सकते हैं. और ये हिंदी दिवस आपको हर साल सेलिब्रेट करने को मिलेगा. लेकिन 14 September को ही क्यों? क्योंकि 14 September 1949 में हमारी Constituent Assembly ने हिंदी को as an official language of country के रूप में अडॉप्ट कर लिया था और इसको Constitution के Article 343 में रख दिया गया था. तो इसलिए 14 September को हम हर साल हिंदी दिवस सेलिब्रेट करते हैं. अब इसका objective क्या है? कि हिंदी लेंग्वेज को और उसके culture को, उसके heritage को, उसकी values को पूरी country में और abroad में, people recognize करें, people celebrate करें और जाने कि हमारी जो हिंदी लेंग्वेज है, वो कितनी rich है? उसमें, क्योंकि हमारी हिंदी लेंग्वेजिस सिर्फ एक लेंग्वेज से मिलकर नहीं बनी है, हमारी लेंग्वेज, जो हिंदी लेंग्वेज है, वो अलग अलग लेंग्वेजिस का combination है, एक mixture है, इसलिए कहा जाता है कि हमारी हिंदी लेंग्वेज एक बहुत ही rich लेंग्वेज है, इसलिए इस rich लेंग्वेज को पूरी all our country में और worldwide recognition तो मिलनी ही चाहिए, इसलिए ये दिवस celebrate किया जाता है, हिंदी दिवस पे एक राजभाशा अवोर्ड भी दिया जाता है, और ये राजभाशा अवोर्ड जो है वो president देते हैं, जिन भी लोगों ने हिंदी लेंग्वेज में कोई बहुत अच्छा contribution किया होता है, या बहुत ही eminent personalities होते हैं, जो कि हिंदी रैंग्वेज में उन्होंने महाश्य हाशिल की होती है, तो उन लोगों को president ये राजभाशा अवोर्ड देते हैं, जैसा कि आपको इस अवोर्ड के नाम से ही पता चल रहा है, राज भाशा यानकि हमारी राज्य की भाशा का अवोर्ड, तो ये हमने जाना हिंदी दिवस के बार में, अब स्टार्ट कर लेते हैं अपने आर्टिकल्स, तो बात कर लेते हैं हम अपने फर्स आर्टिकल्स की, हमारा फर्स आर्टिकल्स बात कर रहा है, ये अब फर्स में आ चुका है, यानि कि ये अब बाकी कंट्रियों उस पे लागू हो चुका है, जिन्होंने भी इसको रेक्टिफाइ किया होगा उनके उपर, अब इस उनाइटिद नेशन कंवेंशन में होगा क्या, कि जो इंडिया है और इंडिया के साथ जो भी फॉर्ण कंट्री, कॉर्परेट बिजनस करेंगी, या फिर ट्रेड करेंगी, अगर हमारी इंडिया और उस कंट्री के बीच में, कोई भी ट्रेड को लेके, बिजनस को लेके, डिस्प्यूट हो जाते हैं, तो उसको मिडियेशन के थ्रू सैटल डाउन करना, उस डिस्प्यूट को मिडियेशन के थ्रू सैटल डाउन करना, किसी भी नेगोसियेशन के थ्रू, तो ये काम करेगा, ये डिस्प्यूट सैटल डाउन करने का काम करेगा, United Nation Convention on International Settlement Agreements Resulting from Mediation जैसा कि आपको नाम से ही पता चल रहा है कि Mediation के थूँ जो भी dispute होंगे उनको settle down किया जाएगा एक agreement के तहत और ये agreement United Nations ने design किया होगा उसमें कुछ rules, regulations, कुछ guidelines होंगी जो कि हर country को follow करनी होंगी अब हम इस United Nation Convention on International Settlement Agreement Resulting from Mediation की बात कर लेते हैं देखो ये convention जो है वो अडोप्तो 20 December 2018 में ही कर दिया गया था United Nation General Assembly के दुआरा लेकिन इसको open किया गया 7 अगस 2019 को Singapore में इसलिए इस convention का नाम हम Singapore Convention on Mediation भी कह सकते हैं तो अगर question आपका प्रिलिंस में बने के Singapore Convention on Mediation क्या है और आपको United Nation के कुछ conventions के नाम आ जाएं तो आपका जो option होंगा वो होगा United Nation Convention on International Settlement Agreement Resulting from Mediation या फिर शॉर्ट फ़र्म में आप इसको बहुत सकते हैं कि इंडिया के जो भी फोरण कंट्री बिजनस करेंगी या फिर ट्रेड करेंगी उसके बीच में अगर dispute हो जाता है तो यह convention उस dispute को mediation के जरीए स्टर्ट लाउंड करने की कोशिश करेगा अब UN की first treaty है ऐसी जो कि Singapore के नाम पर बनी है इससे पहरे कोई भी ऐसा convention नहीं है जो कि Singapore के नाम पर बना होगा तो यह आपके लिए एक unique चीज हो जाती है यह आपको याद रखना important है अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया ने इसको जुलाई 2019 में ही sign कर लिया था और अगर हम recent की बात करें अगर हम 1 September 2020 से देखें तो 1 September 2020 से 53 countries ने इससे sign कर लिया है including China and USA तो यह कुछ बातें आपको इस Singapore Convention on Mediation के उपर याद रखनी है तो अब हम जान लेते हैं इस convention के कुछ significance याने की इसके कुछ importance के बार में यह convention promote करता है Mediation को जैसा कि मैंने बताया किनी भी countries के बीच में अगर business को लेके या trade को लेके conflict पैदा हो जाता है, dispute पैदा हो जाता है तो इस convention का काम है कि Mediation के तहट, Mediation के जरीए उस dispute वो settle down किया जा सके अब क्या होगा जब Mediation के तहट ही सारे disputes settle down हो जाएंगे तो international trade promote होगा सारी countries आपस में मिलके एक दूसरे की countries में invest करेंगी एक दूसरे की countries में trade करेंगी तो इससे international trade overall improve होगा अगर हम specifically इंडिया की बात करें तो इंडिया के लिए क्यों यह convention इतना important है अगर इंडिया को अपनी economic develop करनी है तो इंडिया को बाकी countries के साथ में अपने trade relation अच्छे रखने की बहुत ज़रूरत है अगर दूसरी country से investor आके हमारी country में invest करेंगे हमारी country में trade करेंगे तो हमारी country का export बढ़ेगा हमारी country में investment जादा होगी investment जादा होगी तो हमारे पास forex reserve जादा आएगा और इससे हमारी overall economic development है वो improve होगी तो अगर हमें अपनी इंडिया की जो economy है उसको develop करना है तो यह बहुत जरूरी है कि इंडिया अपने जो भी neighboring countries हैं और जो भी बाकी countries हैं उनके साथ अपना relation अच्छा रखे और इस convention से एक और चीज़ होगी कि जो ease of doing business report है उसमें हमारी इंडिया की ranking और भी जादा improve हो जाएगी क्योंकि जो foreign investors है उनको एक positive signal भी देगा उनके मन में confidence आएगा एक security आएगी कि इंडिया में invest करना beneficial है हमें कोई loss नहीं होने वादा क्योंकि अगर इंडिया इस convention का पारण नहीं करता है तो हम कहीं पर जाके complaint कर सकते हैं तो इसे लिए foreign investors के मन में भी एक security रहती है जिससे हमारी इंडिया में और भी जादा investors आएंगे वो हमारी country में और भी जादा investment करेंगे तो ये हमने बात की Singapore Convention on Mediation के बारे में अब हम देख लेते हैं अपना next article तो हमारा next article बात कर रहा है gas well fire put out 110 days after blowout ये तो rhyme हो गया context ये है कि असम के तिन सुकिया district में असम के तिन सुकिया district में एक oil field है जिसका नाम है OIL यानकी Oil India Limited इस Oil India Limited में suddenly तीन महीने पहले एक बहुत ही major blowout हो गया अभी हम blowout के बारे में पढ़ेंगे कि क्या होता है तो आपको ये area याद रखना है ये आप अपने answer writing में mention कर सकते हैं असम के तिन सुकिया district के पास OIL field में एक बहुत ही major blowout हो गया और इस blowout से जो भी gas निकली वो इतनी immense थी कि अब तक वो control में नहीं आई है अभी उसको कुछ हद तक control कर लिया गया है तीन महीनों के बाद अब वो कुछ हद तक control हो चुकी है प्रोपर तरीके से उस gas leakage को control करने के लिए अभी कुछ हफते और लगेंगे और दिक्कत वाली बात यह है कि इस OIL field के कुछ किलोमेटर दूर ही एक national park भी है दिप्रू सिखोई national park जो की एक बहुत ही major बायो डाइवस्टिक एरिया है काफी rare और endangered species fauna और flora के लिए तो इस gas का वहाँ पर भी impact देखने को मिला है तो हम जान लेते हैं क्या होता है blowout और क्यों होता है blowout तो पहले हम बात कर लेते हैं blowout की की आखिर blowout होता क्या है तो माल लीजे कोई भी एक reservoir है जिसमें कोई एक gas reserve करके रखी हुई है तो होगा क्या जो भी उस reservoir का size होगा अगर वो gas उसके size से बहुत जादा उसमें insert कर दी जाएगी तो उसमें pressure का level बहुत जादा हो जाएगा और एक time ऐसा आएगा कि वो जो gas है वो आसपास के area से kick होना शुरू होगी यानि कि वो आसपास के जो भी reserve है उसके अंदर ही आसपास के area से वो बाहर निकलना चाहेगी बाहर निकलना शुरू होगी लेकिन उस gas को इतना space नहीं मिलेगा कि वो बाहर निकल सके तो अगर उसको कोई भी एक छोटा सा भी center मिल जाता है बाहर निकलने का तो उस gas के अंदर इतना जादा pressure है कि जैसे ही वो बाहर निकलेगी तो suddenly एक blowout होगा और वो जो reservoir है वो फट जाएगा क्योंकि जो gas है वो अंदर इतना जादा अंदर pressurized हो रखी है इतना जादा उसमें अंदर pressure भरा हुआ है कि अगर उसको कोई भी space दिखेगा बाहर निकलने का तो वो अराम से नहीं निकल सकती उसमें अंदर इतना जादा pressure है कि अगर वो बाहर निकल लेगी तो वो जो reservoir है वो एक दम से फट जाएगा और इसको हम बोलते है ब्लो आउट यानि कि जो भी reservoir है वो अब ब्लो हो गया अब वो फट गया simple अब इस ब्लो आउट के दो reasons होते हैं पहला तो यह कि reservoir का size कितना है और दूसरा यह कि उस reservoir में जो gas है उस gas का pressure कितना डारा जारा है अगर reservoir काफी बड़ा है और gas का pressure उसमें उसके size से equal है या उसके size से कम है तो that is well enough तो इसमें तो घबराने वाली बात नहीं है लेकिन अगर reservoir का size छोटा है और इस छोटे size में बहुत जादा pressure से gas डाली जा रही है तो एक time आएगा जब यह reservoir फट जाएगा जब यह reservoir blowout हो जाएगा तो यह दो चीज होती है जो कि depend करती है कि blowout कैसे होगा अब blowout होने के काफी सारे reasons हो सकते हैं सबसे main reason होता है lack of workmanship या फिर lack of maintenance क्योंकि एक तरीके से lack of field area भी आप बहु सकते हैं क्योंकि जो reservoirs है उनकी capacity कम है और आपको gas जादा रखनी है आपके पास area इतना नहीं है इसलिए आप कम tankers में कम reservoirs में gas को जादा इंसर्ट करने की कोशिश करते हैं जिससे कि यह disaster है वो अकर होते हैं तो कुछ reasons हैं जैसे lack of attention, poor workmanship और bad maintenance, old age जानी की reservoir अब इतना जादा अच्छा नहीं रहा है उसकी quality degrade हो गई है और अगर आप उसमें gas रखेंगे तो obviously उसका जो material है reservoir का वह weak हो चुका है तो it is not safe कि उसमें gas को रखा जाएं क्योंकि ब्रॉट होने के chances बहुत जादा बढ़ जाएंगे और जैसा कि कोई भी tectonic factors होते हैं earthquake आया तो जो अंदर gas है उसमें कुछ तो effect आएगा उस earthquake से लेके तो यह भी एक factor है कि जो tectonic plates आपस में collision करती है आपस में टकराती है उससे जो अंदर की gas है वो disturbed हो जाती है जिससे blowout होने के chances बढ़ जाते हैं तो यह मैंने आपको बताया क्या होता है blowout और किन-किन चीजों पर depend करता है blowout पहला उसका reservoir का size कितना है दूसरा उसमें pressure कितना insert किया जा रहा है और क्या-क्या ऐसे reasons हैं जो कि blowout होने के chances बढ़ा देते हैं अब क्यो blowout को control करना इतना difficult task है क्योंकि उसमें जो भी gas होती है वो एकदम से इतना immense pressure में वो बाहर निकलती है तो environment में वो gas फैर जाती है और gas को control करना काफी difficult काम होता है क्योंकि उसमें fire लगने के chances काफी जादा बढ़ जाते हैं तो इसलिए इसको control करना इतना difficult होता है तो अब हम बात कर देते हैं डिब्रू शिखोय नेशनल पार्क की डिब्रू शिखोय नेशनल पार्क असम के तिन सुक्या डिस्ट्रिक्ट से एप्रॉक्सिमेट्री 900 मीटर की दूरी पर है और यह जो नेशनल पार्क है यह रेर और एंडेंजर स्पीशी जो की फ्रोरा और फॉना की है वहां का बहुत ही अच्छा होर्सपोट माना जाता है यहां पर 36 स्पीशीज जो है वो मैवल की पाई जाती है और नियरली 400 स्पीशीज ऑफ बर्ड की पाई जाती है तो यह आपको कुछ चीज़े याद रखनी है डिब्रू शिखोय नेशनल पार्क के बार में तो यह हमने बात की असम के तिन सुक्या डिस्ट्रिक्ट में ओयल फिल्ड के ब्लो आउट के बार में तो आज के लिए बस इतना ही अब हम मिलेंगे अपने कल के लेक्टर में आज की वीडियो अच्छी लगी अगर अच्छी लगी तो लाइक कर दें अगर अच्छी नहीं लगी तो डिस्लाइक करने का भी पूरा हक है लेकिन डिस्लाइक क्यों की है यह कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूले ताकि मैं अपनी वीडियो को और भी जादा अधिर आपको मेरी वीडियो से कुछ फायदा हो रहा है तो बाकी बच्चों तक भी शेयर कर दे ताकि उन तक भी मैं अपनी वीडियो का फायदा पहुंचा सकूँ So that is all for today. Thank you so much and have a nice day.